आइडिया वीडियो कक्षा एक और दो के बत्लों की माताओं के लिए नमस्ते आज की मीटिंग में आप सबी का स्वागत है आशा है आपको पिछले हफ़ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा चलिए आज के काम की शुरुवात करते हैं पिछले हफ़ते की गतिविदी और कक्षा एक और कक्षा दो की वरक्षीट तथा कबार से जुगार इस वीडियो पर आपके अनुभव जरूर बताए अब साथ लाई हुई वरक्षीट हाथ में पकड़ कर फोटो खीचते हैं तब तक के लिए वीडियो यहां पॉस करते हैं चलिए अब आगी की गतिविदी करते हैं जिसका नाम है कर के देखते हैं सबी माताओं को घेरे में खड़ा करें बीच में जितनी माताएं होंगी उससे एक कम कुर्सी रखें आप संगी शुरू करें सबी माताएं कुरसी के इर्द गिर्द घुमे जैसे ही म्यूजिक बंद होगा कुरसी पर बैटना है जिस माता को कुरसी नहीं मिलेगी वह आउट होगी एक-एक कुरसी कम करते हुए खेल आगे खेलते रहे जो माता आखिर तक रहेगी फ़विजेता होगी यहां खेल होने तक वीडियो यहां पॉस करते हैं चलिए अब आगी की गतिविदी करते हैं जिसका नाम है करके देखते हैं बच्चों को क्वालिटी टाइम देना चाहिए इससे उनके विकास में मदद मिलती है और वे बड़े होने पर उन पर सकारत्मक परभाव पढ़ सकता है आईए हम इस वीडियो से अधिक जानकारी लेते हैं आजकल बहुत सारे कारणों की वज़े से माता पिता को बच्चों को समय देना मुश्किल होने लगा है वे चाहकर भी बच्चों के लिए जरूरत के अनुसार समय नहीं निकाल पाते हैं ऐसे में कई बार बच्चे उनसे दूर होने लगते हैं उनसे शिकायते करने लगते हैं पिता एक बार बच्चों को समय नहीं दे पाए तो फिल भी बच्चों को चल जाता है लेकिन मा यदी समय नहीं दे पाए तब तो बच्चों के मन पर सीधा प्रभाव पड़ता है बच्चे गुमसुम रहने लगते हैं आईए हम कब और किस तरह से बच्चों के लिए समय निकाल सकते हैं देखते हैं सुबह घर से निकलने से पहले बच्चों को नहलाने के बहाने, साथ में नाश्टा करने के बहाने, उनके साथ समय व्यतित करें ऐसा करने से वे खुशी महसूस करेंगे, साथ ही आप उनको काम भी सिखा सकेंगे और ये सब चीजें एक दिन के लिए नहीं, बलके रोज का नियम बना दें, इससे बच्चा आपके करीब होगा रात में प्रती दिन बच्चों को कहानी सुना कर प्यार करते हुए सुला दें कहानी के माध्यम से आप उन्हें कई सारे नैतिक मूल्य भी सिखाने में काम्याब हो जाएंगे जब आपका छुटी वाला दिन हो, तो आप बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताएं उनकी घर के छोटे-छोटे कामों में मदद लें, ताकि उनका समय वो आपके साथ बिताएं जब बच्चे काम को बहुत अच्छे ढंग से करें, तो उसके लिए उन्हें शाबाशी या इनाम देना ना भूलें उन्हें जू या गार्डन में घुमाने के लिए ले कर जाएं, इस तरह बच्चे को आपकी कमी भी नहीं खलेगी इस चानकारी का फाइदा आपको कैसे हो सकता है, सबी माताएं बारी-बारी से सम्मू में बताएं चलिए, अब आगी की गतिविजी करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएं काच के ग्लास को पानी से आदा भरे, बच्चों को तीन-चार वस्तु दे, जैसे सिक्का, पत्ता, निम्बू, अंगोठी एक-एक करके उन्हें पानी में डालने को कहें, क्या डूबी, क्या तैरी, पूछे इसके साथ ही दी गई वर्क्षीट में कक्चा एक और दो की गतिविदियां बताई गई है, उन्हें समझे और बच्चों से करवाएं बच्चों को गतिविदी और वर्क्षीट कैसी लगी, अगले सब्ता आपके अनुभव हमारे साथ साजा करें आज का मज़ेदार सवाल, हरा रंग कौन से दो रंगों को मिलाने से बनता है? आज की गतिविदियां यहां पर समाप्त हो रही हैं, ऐसे ही नई जानकारी और गतिविदों के साथ अगले सब्ता फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना और बच्चों का खयाल रखें, धन्यवाद